महर्षि दधीच की नगरी में चल रहे चरक अल्ट्रासाउंड सेंटर पिछले लंबे समय से चर्चा में है, क्योंकि इसमें अल्ट्रासाउंड की जांच रिपोर्ट सही नहीं आ रही, जिसको लेकर मरीज काफी परेशान हैं। शासन सत्ता की हनक के आगे अधिकारी भी बेबस और लाचार हैं। हो भी क्यों ना, क्योंकि अल्ट्रासाउंड संचालक मिश्रिख सांसद अशोक कुमार रावत का प्रतिनिधि है राजकुमार सोनी, जो सांसद जी का पूरा कारोबार देखता है। बताते चले कि 28 मार्च माह में कीर्ति श्रीवास्तव को पेट में दर्द की समस्या थी, तो डॉक्टर ने कहा कि एक अल्ट्रासाउंड करा लीजिए तो पता चल जाएगा क्या दिक्कत है। तो अल्ट्रासाउंड मिश्रिख नगर के चरक अल्ट्रासाउंड सेंटर से कराया गया, जहां पेट में दो पथरी दिखाई गई, 25 एमएम व 7 एमएम जो पेशाब नली में फंसी हुई थी। दर्द भी काफ़ी हो रहा था। रिपोर्ट देखकर डॉक्टरों ने ऑपरेशन कराने की सलाह दी, जिसके कारण मरीज के पति व परिजन काफ़ी परेशान हुए, क्योंकि ऑपरेशन में कम से कम चालीस हजार का खर्चा लखनऊ के डॉक्टरों ने बताया। इसके बाद कुछ लोगों ने बताया कि सीतापुर में अल्ट्रासाउंड करवा कर देख लीजिए, तो परिजनों ने एक सप्ताह बाद सीतापुर के डॉक्टर बीडी कपूर अस्पताल में अल्ट्रासाउंड कराया तो पता चला पथरी नहीं, पेट में स्टैंड पड़ा हुआ है। आपको बता दें कि इससे पहले दो वर्ष पूर्व पित्त में पथरी चरक अल्ट्रासाउंड दिखा रहा था। रोज सैकड़ों गरीब मरीज लोगों के कमीशन के चक्कर में अल्ट्रासाउंड जांच के लिए आते हैं, जिन्हें जांच के नाम पर गलत रिपोर्ट मिलती है। इस ओर स्वास्थ्य विभाग ध्यान नहीं दे रहा है। इतना ही नहीं, जब शिकायतकर्ता ने संचालक राजकुमार सोनी से जांच गलत आने की शिकायत फोन से की तो वो भड़क गया, बोला जो तुमको करना है वो करो, जाकर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, मेरी पहुंच ऊपर तक है। क्या कहते हैं न्यूरोलॉजी डॉक्टर? इस संबंध में लखनऊ के डॉक्टर रोहित पोरवाल का कहना है कि 25 एमएम की पथरी पेशाब की नली से निकल ही नहीं सकती, क्योंकि पेशाब का रास्ता केवल 10 एमएम का ही होता है। गलत रिपोर्ट आने से पीड़ित के पति धीरेन्द्र श्रीवास्तव को हाई ब्लड प्रेशर एवं हार्ट की समस्या हो गई, जिसके इलाज जो है वो करा रहा है। इस संबंध में जब मुख्य चिकित्सा अधिकारी सीतापुर से बात की गई तो उन्होंने बताया रिपोर्ट देखकर कड़ी कार्रवाई करने की उन्होंने बात कही है।